तो मित्रों, आज मैं आपको अरंडी के पौधे से परिचय कराने जा रहा हूँ, जिसको एरंड का पौधा बोलते हैं, अरंडी का पेड़ बोलते हैं और इंग्लिश में इसको Caster Plant बोलते हैं। इसके पत्ते मित्रों पपीते की तरह होते हैं, लेकिन पपीता नहीं होता। ये इस तरह से इसके फूल आते हैं, पीले, नीले और सफ़ेद। ये इसके बीज हैं और एक बीज, एक फल में तीन बीज निकलते हैं। इसी से कैस्टर ऑयल बनता है, इसलिए इसको इंग्लिश में Caster Plant बोलते हैं। तो मित्रों, मैं एक विशेष जानकारी देने के लिए आया हूँ। अधिकतर लोग मुझसे पूछा करते हैं फ़ोन करके कि हमारे घुटनों में, टखनों में और पीठ में बहुत दर्द होता है। तो ये मित्रों वात रोग से होता है। वात रोग की वजह से ये जो दर्द होते हैं जॉइंट पेन, वात रोगियों को ज़्यादा होते हैं। तो उनके लिए मैं एक तरकीब बता देता हूँ, बहुत सीधी सादी। तो ये जो है, इसके जो बीजों का जो तेल होता है कैस्टर ऑयल, वो ले लें और इसका एक पत्ता या दो पत्ता जो भी आपको उचित लगे, कैस्टर ऑयल में अरंडी के तेल को तवे पर लगाकर इसको सेक लें पत्ते को, और उससे सिकाई करेंगे पाँच से दस मिनट। और पाँच से दस मिनट सिकाई करने के बाद में उस पत्ते को, ये एरंडी के पत्ते को उस जगह बांध देंगे तो जॉइंट पेन, किसी भी प्रकार का वात रोग से होने वाला दर्द ठीक हो जाएगा। तो मैंने ये एक सीधा साधा सरल उपाय बताया मित्रों। ये देख लें, इसका ये बीज है, कैस्टर सीड है, ये इसका फूल है, ये इसके पत्ते हैं। तो मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार, नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA कल्याण।